Let's do question number 15th of exercise 9C that is linear equation in one variable. Question number 15th is a man is 4 times as old as a son. वो कह रहा है, man की age 4 गुना है उसके son से. After 16 years, 16 साल बाद, आज अगर son की age का 4 times है man, तो 16 साल बाद he will be man की age जो होगी only twice as old as his son. अपने son का twice होगा, तो अपने son की age का, जो 16 साल बाद son की age है, उसकी twice होगा man की age, find their present age, तो हमें present age निकालनी है, तो कैसे करेंगे, हम आज की age पता है man और son की क्या है, देखिए, आज की age हमें पता चल रही है कि son की age का 4 times है man की age, तो son की age क्या मानेंगे, एक्स मान लेंगे, तो let the present age, present age of sun be, of sun be, x years, x years हो गई sun की age, तो हमारे men की age क्या होगी, present age of men, be, 4 times the sun age, तो 4 into x कह सकते हैं, तो 4 into x हमें पता है, 4 x years हो गई, right, अब वो कह रहा है 16 years बाद, तो after 16 years, आपने last question देखा हो, तो मैंने आपको बताया था, जब भी ये, after, या ego, या hans करके, जितने भी years दे रखे होते हैं, तो हम उतने साल बाद या पहले की age निकाल लेते हैं, तो after 16 years, अगर आज x है, तो 16 साल बाद, जो भी आज की age होगी, उसमें 16 एड हो जाएगा, तो हमारे sun की age कितनी आ जाएगी, 16 years बाद, that is, जो उसकी आज है age, उसमें 16 years एड हो जाएगे, right, या गई, इसी तरीके से men की age, क्या हो जाएगी, men age, आज जो age है, आज क्या है, 4 x, उसमें 16 साल एड ह जाएगे, तो 16 साल एड हो गई, right, अब जैसे-जैसे कह रहा है, वैसे-वैसे करते रहेंगे, after 16 years, after 16 years, he will be, he, यहाँ पर कौन है, men, men की age will be, तो 16 सा, years बाद, men की age क्या थी, 4 x plus 16, 4 x plus 16, men की age will be, will be का मतलब, equal to, twice as old as his son, 2 times हो जाएगी, 2 times हो जाएगी, जो उसकी सन की age है, सन की age कितनी थी? x plus 16 देखिए ये after 16 years की ही बात कर रहा है तो हमने after 16 years के बात की ages लिये है वो कह रहा है जो man की age है वो two times हो जाएगी sun की age का तो वही मैंने कर दिया है जैसे जैसे कह रहा था वैसे वैसे ही किया है अब bracket open कर लेंगे तो 4x plus 16 as it is अब 2 की multiply x में देखिए जब भी ऐसे bracket होता है अब बाहर numerical value होता है तो इसकी multiplies में इसकी multiplies में ये मैं already past exercises में बता चुकी हूँ तो प्लीज सारी videos देखिएगा प्लस अब 2 की multiply 16 में तो अब bracket open कर लेंगे तो 4x plus 16 as it is 2 into x is 2x 16, 2s are 32 अब हम variable terms excite और non-variable terms अब देखिए 4x और 2x में से 4x बढ़ा है तो हम 2x इधर लेएंगे left side लेएंगे तो हम 2x left side लेएंगे तो 32 अपनी जगे रहा हो 16 right hand side आ गया तो हमारा minus का हो गया sign change हो गया आप देखिए like terms देखिए 4x में से 2x गया तो 2x बच्चा और इसी तरीके से 32 में से 16 गया तो 16 बच्चा तो x की value निकल गयाएगी 16 के नीचे 2 आ जाएगा क्योंकि 2 की multiply इहां पर x के साथ औरी थी तो उधर जाके divide हो गया तो x की value आ गई 2 1s are 2, 2 8s are 16 x कितना आ गया? 8 तो हमें पदा चल की sun की age 8 years क्योंकि हमें present age निकाल गया ओर present age लिखका है और present age की value यह है और यह है तो इसलिए sun की age कितनी आ गई? sun age आ गई हमारी x मानी थी तो x की value 8 इत इक 8 years आ गई और men की age men की age कितनी 4 x 8 हो जाएगी क्योंकि 4x है, देखिए, इसलिए 4 x 8 हो जाएगी, तो कितनी आगे 4x है, 32 years is the answer, let's do next question now, next question is, a man is thrice as old as a son, वो कह रहा है, man की age जो है, thrice है, 3 times है, son की age का, right, आगे कह रहा है, 5 years ago, ago का मतलब होता है, पहले, 5 साल पहले, यह आज की age दे रहा है, कि son की age का, 3 times है man की age, right, और 5 साल पहले, man की जो age थी, the man was, 4 times as old as his son, वो चार गुना था, अपनी son की age का, तो हमें आज जो age होगी, वो बतानी है, देखिए, यहाँ पर आज की age दे रखी है, कि आज जो है, man 3 times है son की age का, लेकिन 5 साल पहले, man जो था, वो ट 4 times the son की age का, तो कैसे करेंगे, देखिए, son की age नहीं दे रखी, तो let कर लेते है, let the present age of son, b, x years आ गई, right, जब present age son की x आ गई, तो present age of man कितनी आ जाएगी, वो कह रहा है, 3 times था son की age का, तो 3 into x हो गई, तो यह कितना आ गया, 3x years हो गई, right, अब आगे कह रहा है, कि 5 years ago, 5 साल पहले, पहले में, अगर आज किसी की age 14 years है, तो 5 साल पहले वो 9 साल करा होगा, क्योंकि 14 में से हमने 5 years minus करके देखा, कि वो 9 years करा होगा, तो इसी तरीके से 5 years ago, 5 years ago, तो जो आज की age है, उसमें से 5 साल minus कर देंगे, तो हमें sun की age पता चल जाएगी, तो आज की age sun की x है, उसमें से 5 years minus कर देंगे, तो x minus 5 years आ जाएगी sun की age, इसी तरीके से man की जो age है, वो आज की age, आज की age क्या है, 3x, उसमें से 5 years minus कर देंगे, तो हमारी ये, man की age आ गई, अब वो कह रहा है, पांच सल पहले, पांच सल पहले की बात कर रहा है, तो पांच सल पहले की age ही ली जाएगी, वो कह रहा है, the man was, man की age जो है, पांच सल पहले वाली, देखें, पांच सल पहले man की age क्या है, 3x minus 5, 3x minus 5, the man age will be 4 times, 4 times है sun की age का, x minus 5, देखें, 5 years ago, the man was 4 times as old as his sun, 5 साल पहले sun की age का 4 times है, तो देखें, man की age 4 times है sun की age का, तो अब हम bracket open कर लेंगे, तो देखें, 3x minus 5 as it is, अब 4 की multiply x में भी, क्योंकि यह देखें, bracket open करेंगे, बहार constant value है, तो इसकी multiply इसमें भी, और इसकी multiply इसमें भी, तो प्लस, 4 into minus 5, ऐसे भी लिख सकते हैं, आप चाहें, तो यह minus plus minus यहां लिखें, 4 into 5 भी लिख सकते थे, तो आप देखें, 3x minus 5 as it is, 4 into x is 4x, plus minus, देखें, यहां पे कर रहे हूं, plus minus minus, 4 into 5 is 20, 4, 5 is 20, अब आप देखेंगे, 4x variable जादा है, 3x से, तो 3x इधर ले जाएंगे, तो हम minus 5 अपनी जगे रहा, तो 20 इधर आगया, तो plus का हो जाएगा, equals to 4x अपनी जगे रहा, 3x उधर जाएगा, तो minus का हो जाएगा, आप देखें, 1 plus का, 1 minus का है, तो आप उसमें subtract हो गए, sign बड़े वाले का, तो 20 में से 5 गया, 15, और plus का sign लगेंगे, अब 4x में से 3x गया, तो x, तो हमारे x की वाल्यू कितनी आगई, 15 आगई, तो x किसे माना था हमने, sun की age का, क्योंकि हमें present age निकालनी है question में, present age कह रहा है, तो present age क्या थी हमारी sun की, x थी, तो हमारा sun की age आगई, sun age आगई हमारी x, x थी हमारा 15, तो 15 years आगई, और men की age थी 3 times, देखिए, 3 times तो इसका, x का 3 times, 3 into 15, जो की हो गई हमारी 45 years, is the answer.